नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में मैं आपका सबका खैर मकदम स्वागत करता हूँ। और आज स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर सेक्स के जितने प्रॉब्लम हैं और उनकी होम्योपैथिक के अंदर जो खास खास दवाएँ हैं, उनमें से मैं आज आपको तीन दवाओं से परिचित कराऊँगा। अभी मैं काफ़ी समय तक होम्योपैथिक के ऊपर बताऊँगा, उसके बाद बीच में कभी-कभी आयुर्वेद और कभी-कभी घरेलू और कभी-कभी यूनानी, जो भी, चूँकि अभी होम्योपैथिक का चल रहा है इसलिए एक बार ये सिस्टम ही ठीक है। तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ सेक्स प्रॉब्लम, उसके अंदर आपको एक तो हस्त मैथुन संबंधी जो भी तकलीफ है वो ओके होगी, नपुंसकता खत्म होगी, नामर्दी खत्म होगी और स्वप्न दोष होना बंद होगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। अब मैं आपके सामने स्लाइड करता हूँ तीनों दवाओं का, आप इनके नाम नोट कर लीजिए, आराम से कर लीजिए, कोई जल्दी नहीं है। हाँ देखिए, पहली दवा है उसका नाम है ब्यूफोराना। नंबर दो दवा है उसका नाम है ल्यूपुलस। नंबर तीन जो दवा है उसका नाम है आरिगेनम। मैं एक बार फिर दोहरा देता हूँ, पहली दवा है ब्यूफोराना, दूसरी दवा है ल्यूपुलस और तीसरी दवा है आरिगेनम। ब्यूफोराना 200 पोटेंसी में अच्छा काम करता है, ल्यूपुलस 2x और 6x में बढ़िया काम करता है और आरिगेनम 3 और 6 पोटेंसी में बहुत बढ़िया काम करता है। अब मैं इन तीनों दवाओं के मैंने आपको नाम बताए, आप मेरे को कमेंट्स में नहीं लिखें कि इनको अंग्रेजी के नाम लिख के दो, हम नहीं लिख के देंगे। आप जाकर के किसी होम्योपैथ डॉक्टर को कहे, अगर वो ये कह दे कि ये मेरे समझ की बात नहीं है तो आप मेरे ऊपर कोई भी पेनल्टी कर सकता है। हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम सब भाषाओं के अंदर नाम आपको दें। हाँ, कोई कह दे तो हम उसके गुलाम बन जाएँगे। कोई आगे डॉक्टर कह दे homiopethik या कोई homiopethik दवा बेचने वाला कह दे कि इसका इंग्लिश में नाम लाओ, हम उसके गुलाम हो जाएँगे, उसका नंबर भेज देना हमारे पास। हाँ तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले ब्यूफोराना, इसका मैं आपको पहले परिचय देता हूँ कि ब्यूफोराना ये एक टोड नामक जाति का मेंढक होता है और काले रंग का होता है और इतना इतना होता है, बारिश के अंदर दीवारों के खड्डों के अंदर घुस जाता है और घरों में आ जाता है। आजकल ये प्रजाति लुप्त हो गई, पता नहीं ये कहाँ गायब हो गई या बारिशें कम हो गई। इससे ये दवा बनी है ब्यूफोराना, इसका मैं आपको परिचय दिया है। ये मृगी रोग जिनको कई कमेंट्स आते हैं, वो अगर मेरा वीडियो सुनेंगे तो लाभ उठाएँगे, नहीं तो हानि में रहेंगे। ब्यूफोराना मृगी रोग यानी कि एपिलेप्सी की सबसे बेहतरीन दवा है। इसके अलावा ये चर्म रोगों की दवा है और इन दोनों बीमारियों के अलावा ये हस्त मैथुन हस्त मैथुन की बहुत ज्यादा इच्छा होना और एकांत की तलाश खोजता रहता है, लड़का हो या युवक हो, यानी कि प्रबल इच्छा हस्त मैथुन की होती है और हस्त मैथुन करने के लिए एकांत ढूंढता है, वो अपने आप को रोक नहीं पाता। उसकी ब्यूफोराना एक महो औषधि है, औषधि नहीं महो औषधि है। और जिनका सेक्स करते समय जल्दी से वीर्य निकल जाता है उसको ये ठीक करती है। और अनजाने में जिनका अपने आप वीर्य निकल जाता है उसको ये ठीक करती है। अब ये खास खास जो तकलीफें हैं मैंने आपको बता दी है, इनमें ये ब्यूफोराना बहुत पावरफुल दवा है और बहुत अच्छी दवा है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। इसको आप 200 पोटेंसी के अंदर दिन में तीन बार 11 दिन लेकर के बंद कर दें और जब तक आप ठीक रहें इसको बंद रखें। अगर आपको फिर प्रॉब्लम हो फिर 11 दिन ले लें, फिर नहीं होगी फिर हो तो फिर पाँच सात दिन का गैप दे के ले लें, लेकिन इसको कंटिन्यू एक दो तीन महीना नहीं लें। हालाँकि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, लेकिन ये 200 पावर में होने की वजह से दिन में तीन बार आप 11 दिन 15 दिन तक ले सकते हैं। और अगर 200 पोटेंसी नहीं मिले तो 30 पोटेंसी दिन में तीन बार आप 21 दिन ले लें। ये जो एक और जब ब्यूफोराना की ये आपने आपको मैंने बता दी सेक्स संबंधी प्रॉब्लम। अब देखिए हम इतने स्वार्थी नहीं हैं कि हम खाली सेक्स की बात बता के हम खुश होएं आपको खुश कर, नहीं।
हमारे दिल के अंदर जो लोगों को और बीमारियाँ हैं, उनका दर्द भी हमारे दिल के अंदर है। तो इसका हम और प्रयोग जो बताते हैं कि ये छोटे छोटे जो मेंढक होते हैं, इनको मसाले की तरह पाँच सात को पकड़ के और देगची में डाल करके, मसाले वसाले डाल करके और पानी डाल दें, पाव, डेढ़ पाव, और इनको खूब सिजाएँ। देखिए, पाप होता है, लेकिन मानव कल्याण के लिए अगर पाप होता है तो उसको हम पाप नहीं मानते। उसको सिजा करके और इसका काढ़ा पिलाने से जिस आदमी के शरीर में सोजन है, पूरा शरीर सूज के कुप्पा हो गया है और कोई दवाओं से आराम नहीं है, तो एक बार ये काढ़ा रोज पिलाएँ। मेंढक के अंदर कोई जहर नहीं होता और कोई हानि नहीं करता उसका काढ़ा, ये मैं आपको पहले एडवांस में कह देता हूँ। तो ये टोड जाति का जो छोटा मेंढक है, इसका काढ़ा जब तक सोजन ठीक नहीं होती है, रोज नित्य एक बार पिलावें, पाँच सात मेंढक का काढ़ा। और इसके अलावा जो ये जो इसका जो मांस, यहाँ तक लिखा कि जो तालाब के किनारे सुनारा मेंढक होता है, उसके मांस को अगर बना करके खाया जाए तो तुरंत ताकत आती है। लेकिन देखिए, मेंढक उधर तालाब में बहुत क्वालिटी होती है, आप तो ठोड़ जाति का मेंढक ही लें। और ग्रंथकार लिखते हैं कि मेंढक के अंदर कोई जहर नहीं होता, इसका मांस तुरंत ताकत देने वाला होता है, प्यास को मिटाने वाला होता है, डायबिटीज को नाश करने वाला होता है, टीबी के अंदर आराम देने वाला होता है, कोढ़ को ठीक करने वाला होता है और उल्टी को रोकने वाला होता है। ये इस मेंढक के काढ़े से ये रोग ठीक होते हैं। और एक जो इसका प्रमुख काम है वो ध्यान दें, जो मेरा वीडियो सुनेंगे वो फायदे में रहेंगे। ये टोड जाति का मेंढक का हार्ट ले ले मैं, टोड जाति के मेंढक का हार्ट ले ले मैं, और उस हार्ट के चार टुकड़े करके एक दिन एक टुकड़ा केले के अंदर घुसा के रोगी को खिलाएँ। दमे के रोगी को, जिनका अस्थमा ठीक नहीं होता है, जिनका दमा ठीक नहीं होता, उनके लिए इस मेंढक का हार्ट के चार टुकड़े करके वो रख ले में और एक टुकड़ा केले में घुसा के पहले दिन खिलाएँ सुबह सुबह, अगले दिन दूसरा टुकड़ा, इस तरह चार दिन तक चार टुकड़े खिलाने से दमा का रोग जड़ से खत्म हो जाता है। और बाकी ये सेक्स के अंदर काम करती है। ब्यूफोराना इसका नाम है। 200 पोटेंसी में आप इसको काम में लीजिए। No side effect, no bad effect. ये हुआ आपका पहला। अब नंबर दो, मैं आपको नंबर दो दवा का नाम आपने वैसे लिख लिया है, फिर भी मैं बोल देता हूँ, ल्यूपुलस। ल्यूपुलस दो अक्स पोटेंसी या तीन एक्स पोटेंसी या छह एक्स पोटेंसी में बहुत बढ़िया काम करता है। तो ल्यूपुलस का काम क्या है ये मैं बताता हूं। देखिए, पाखाना के साथ में और पेशाब के साथ में जिनका धातु निकलता है, पेशाब और पाखाने के साथ में, उसकी ये एक बहुत खास दवा है। इसके दिन में दो तीन दफे आप ले सकते हैं। ये पाउडर की शक्ल में आएगा तो दो दो ग्रेन रोज सुबह शाम लेवें, मीठा होता है मुंह पे रख लेवें तो पेशाब और दस्त के साथ जिनका वीर्य निकलता है वो ठीक होता है। जिनको धातु दौर्बल्य है यानी कि वीर्य कमजोर है, पतला है, वो ठीक होता है। और अत्यंत तकलीफ से लिंग में कड़ापन आता है। बहुत से मेरे भाई लिखते हैं कि हमारे लिंग में कड़ापन आता है, बड़ी तकलीफ होती है, उसकी ये प्रमुख दवा है। और हस्त मैथुन के बाद में नली के अंदर जिनको दर्द होता है उस दर्द को ल्यूपुलस टू एक्स या थ्री एक्स मिटा देता है। इसके अलावा इसका मदर टिंचर भी आप ले सकते हैं। अगर ये आपको तीन एक्स या दो एक्स या सिक्स एक्स में नहीं मिलता तो ल्यूपुलस का मदर टिंचर ले लें। मदर टिंचर की वही दस बारह बूंद होती है आधे कप पानी में, दिन में तीन बार आप लेवें और 21 दिन ये आप ले सकते हैं। इसकी छह पोटेंसी भी आती है, वो भी दिन में तीन बार आप 21 से 31 दिन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये दो दवाइयां हो गई। ब्यूफोराना मैंने आपको बता दिया, ल्यूपुलस बता दिया। अब जो तीसरी दवा है उसका नाम है आयरिगेनम।
आरिगेनम ये तीन पोटेंसी और छह पोटेंसी में अच्छा काम करता है। इसका एक ही प्रमुख जो लक्षण है सेक्स प्रॉब्लम में, अत्यधिक हस्तमैथुन की वजह से जो खराबी आई है उसको यह ठीक करता। बस एक ही लक्षण काफी है, एक ही जवाब काफी है। आर्गिनम, आरिगेनम तीन पोटेंसी छह पोटेंसी दिन में चार बार इक्कीस दिन ले लेवें। और जो जिनका अत्यधिक हस्त मैथुन से जो खराबी आई है, जो कमजोरी आई है, उसको ये ओके करता है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई बैड इफेक्ट नहीं। दोस्तों, मैंने आज के वीडियो में आपको नपुंसकता, हस्तमैथुन, नामर्दी, स्वप्न दोष, जो भी आप समझें, सेक्स प्रॉब्लम में सारी चीजें आ गई। इसके अंदर मैंने आपको आज तीन दवाओं से अवगत कराया। इन तीनों दवाओं के अंदर नंबर वन की जो दवा है वो है ब्यूफोराना। जो मिर्गी के रोगी हैं वो मुझसे कांटेक्ट करें, मैं उनको बताऊंगा कि ब्यूफोराना उनको किस पावर में कितने दिन लेनी है। और दूसरे नंबर की दवा ल्यूपुलस, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। तीसरी दवा आरिगेनम, इसके लिए मैंने आपको बता दिया। अब देखिए, मैं आपको homiopethik के अंदर जो इस तरह की दवाइयां हैं, और आप यूं समझिए कि जैसे ये बुक्स है, ये बुक्स है, हम पढ़ते हैं, टाइम निकालते हैं, मेहनत करते हैं, तब आपको दो शब्द बता पाते हैं। और हमें कमेंट्स के अंदर लिखते हैं कि ये देख के बता रहा है, ये सुन के बता रहा है। हम एक गुजारिश और करते हैं हमारे भाइयों से और हमारे जो प्रशंसक हैं कि हमें देखिए कमेंट्स के अंदर छोटे शब्दों में और घृणित गालियां देना वो बंद कर दें। हालांकि हम उनको तलवार का जवाब तलवार से देते हैं, तोप का जवाब तोप से देते हैं। हम डरने वाले नहीं हैं। राजीव दीक्षित मारा गया, हम भी मारे जाएं, हमें हमें कोई डर नहीं। अरे इंसान एक बार मरता है तो हम शेर की मौत ही मरेंगे, लेकिन इन बुजदिलों के डर से नहीं मरेंगे। तो वो सब समझ जाएं कि वो हमें कमेंट्स के अंदर एक भी शब्द अगर उन्होंने गलत लिख दिया तो हम चैलेंज देके कहते हैं, अगर एक बार उन्होंने हम मेरे को एड्रेस और मोबाइल नंबर दिया तो मैं जाकर के उससे पंजा लड़ाने को तैयार हूं। कोई माई का लाल ने दूध पिया हो तो वो मेरा कबूल करे ये निमंत्रण।
अरे मैं पचहत्तर साल का हो गया तो क्या हो गया, मेरे में ताकत है। और आजकल के ये पिचके हुए नौजवान जो तीन तीन कोड़ी के मोबाइल से हमें गालियां देते हैं, हम इनकी गालियां नहीं सुनेंगे। हमने ये निर्णय लिया है कि एक महीना हम और देख लेते हैं, अगर ये लोग बाज आ जाते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो हम कमेंट्स बॉक्स को बंद कर देंगे और व्हाट्सएप को भी बंद कर देंगे। जिसको बंद काम करना है, बात पूछनी है तो दो घंटे का जो समय उसको एक घंटा कर देंगे। और ये साल खत्म होने के बाद हम यूट्यूब से संन्यास ले लेंगे, क्योंकि भलाई का जमाना नहीं, अच्छे आदमी इसके अंदर रह ही नहीं सकते, जिंदा रह ही नहीं सकते। अरे तुम्हारी हमें क्या मिलता है, तुम्हें क्यों तकलीफ होती है? अरे बुड्ढे, तुम गाना क्यों गाते हो? क्यों बुढ़े आदमी को गाना गाने का अधिकार नहीं? आप लोग भी कमेंट्स बॉक्स के अंदर जो मुझको गालियां देते हैं तो वो आपको भी मालूम है। तो आप लोग में से जो सही आदमी है वो क्यों नहीं इन लोगों को फटकारते कि तुमको ऐसा काम नहीं करना चाहिए? अरे हम चुपचाप बैठ जाएंगे, हम कोई गूगल के या कोई इनके पैसों के मोहताज नहीं, बिल्कुल हमारे पास मालिक का दिया सब है। हनुमान जी हमारे साथ है, तो हमें और कोई चीज की जरूरत नहीं। आ गया मौका तो हम कभी भी संन्यास ले लेंगे। आप सबसे प्रणाम करके, तो इसलिए आप हमारे वीडियो सुनो और उसको सब्सक्राइब करो, ठीक ना करो ठीक, हमें इसकी भी भूख नहीं, हमें कोई भूख नहीं। अरे ज़्यादा सब्सक्राइब होंगे, ज़्यादा पैसा आएगा, वो भी हमारे कोई काम का नहीं। हम खाली हाथ आए हैं, खाली हाथ ही जाएंगे। हम किसी के मोहताज नहीं, लेकिन किसी की दो गलत बात हम नहीं बर्दाश्त करेंगे, नहीं बर्दाश्त करेंगे। और जिस दिन मौका आ गया और जिसने हमारे को गाली देकर के अपना मोबाइल नंबर दे दिया, तो वो इस संसार के जिस कोने में भी होगा, हम उसको पकड़ के खींच के ले आएंगे, ले आएंगे। ये मैं आपसे वादा करता हूं, वादा करता हूं, वादा करता हूं। जय श्री राम।